इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
शुरू हो गई है और इंडिया में चूंकि ज़ाहिर है बड़ी पॉपुलेशन है तो वहाँ पे उन्होंने स्टार्ट कर दी है। अब ये हुआ है कि एक तो उन्होंने ऑक्सफोर्ड की जो एस्ट्राजेनेका वैक्सीन है, ये इन, इतनी खौफनाक बात है।
हम्म।
मैंने उस दिन कहा था कि एक थोड़ा सा फाइजर का फाइजर की वैक्सीन के नतीजे में वो तेईस लोग नॉर, नॉर्वे के अंदर उनकी जाँ बहक हो गए हैं तो उस पर तहकीकात हो रही है। लेकिन अब इंडिया में क्या हुआ है? इंडिया में ये हो रहा है कि 11 मिलियन डोजेस तो उन्होंने एस्ट्राजेनेका की जो है वो ख़रीद ली हैं।
अच्छा।
अच्छा एस्ट्राजेनेका जो है ये ये है एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड, लेकिन ये वो रिसर्च है एस्ट्राजेनेका वाली जो इंडिया में बन रही है, यानी इंडिया में तैयार हो रही है, यानी उनके साथ रिसर्च हुई है लेकिन वहां से नहीं आएगी, इंडिया में ही बनेगी।
ठीक। सही।
अच्छा, और साढ़े पाँच मिलियन जो दो किस्म की वैक्सीन वहां पे उन्होंने अप्रूव कर दी हैं। एक जो है वो उनकी आ, भारत बायोटेक वैक्सीन है, ठीक है ना, जो उनकी लोकली तैयार हुई है और उसको साढ़े पाँच सौ उन्होंने वैक्सीन करके और आज से उन्होंने वैक्सीन शुरू कर दी है।
ठीक है, ठीक है।
अच्छा, अब वैक्सीन तो शुरू हो गई आज से, और ये बात जो है, ये बात मतलब बज़ाहिर आप देखें तो इस बात में आपको कोई चीज़ नज़र नहीं आती ऐसी कि जिसके ऊपर इतराज़ किया जाए। मतलब मिसाल के तौर पे मतलब वैक्सीनेशन शुरू हो गई, पहले लगाई जा रही है फौज के लोगों को इंडिया में और साथ ही हेल्थ वर्कर्स को लगाई जा रही है।
सही। वर्कर्स को।
लेकिन मसला ये हुआ है कि जो भारत, अच्छा आपके पास चॉइस नहीं है, मतलब आग अगर मैं, और ये फ्री लगाई जा रही है, ठीक है, और 2.75 डॉलर्स की एक डोज है।
ठीक।
प्रॉब्लम ये आ गया है कि वहां पर जो भारत की वैक्सीन लगाई जा रही है उसके ट्रायल मुकम्मल नहीं हुए।
अच्छा।
उसका ट्रायल मुकम्मल नहीं हुआ, वो बगैर ट्रायल के कि यानी किसी को ये नहीं पता कि मुझे वो फुल ट्रायल वाली वैक्सीन। अब वहां पे क्या खबर पड़ी है कि ब्लूमबर्ग ये खबर दे रहा है, और ये मेरे नज़दीक ये जान से खेल रहे हैं मोदी मोदी ये भी देखें, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो जिसके ऊपर जीरो कॉम्प्रोमाइज है। ब्लूमबर्ग की खबर दे रहा है कि massive inoculation drive starts in India despite vaccine doubts. Vaccine के डाउट्स हैं, ब्लूमबर्ग इतला दे रहा है। उसके बाद जो बांग्लादेश का डेली स्टार है वो कह रहा है कि Bharat Biotech tech corona virus vaccine concerns grow in India over safety.
अच्छा जी, सेफ्टी के अब आप बगैर सेफ्टी उसके थर्ड वो फेज टू नहीं, वो अंडर ट्रायल था, उसको शुरू कर दिया उन्होंने कि ये हमारी होम ग्रोन है भाई, दुनिया भर में शुरू हो गई, कई मुल्कों के साथ मुआहदे भी कर लिए उन्होंने।
हम्म।
अच्छा, उसके बाद जो है वो हिंदू ये खबर दे रहा है कि मोदी ने आज फिर दोबारा स्टेटमेंट जारी की कि Covid nineteen vaccine safe, don't believe rumours. अच्छा, र्यूमर्स पे ना दो, लगवाओ टीके। अच्छा, फिर उसके बाद हिंदू कह रहा है कि ये जो कोवैक्सीन है जो उनकी अपनी लोकल, और ये ट्रायल के बगैर है, मैं बता रहा हूं आपको, वो कह रहे हैं कि साइन करो कंसेंट, यानी कंसेंट से मुराद ये कि जैसे ऑपरेशन में जाने से पहले नहीं, सर्जरी से पहले साइन करवाते हैं कि कुछ भी हो जाए तो हमारी जिम्मेदारी नहीं, तो हर बंदा जो वैक्सीन लगाएगा वो पहले साइन करेगा, ठीक है, ऑन क्लिनिकल ट्रायल मोड।
जी जी। जी जी। हमारी ज़िम्मेदारी नहीं।
ओ भाई, क्लिनिकल ट्रायल पे आप कैसे वैक्सीन लगा सकते? ये आप जरा खबर देखें हिंदू की, वो कह रहे हैं कि ये कोवैक्सीन जो है उनको कंसेंट करना पड़ेगा, यानी वैक्सीन नहीं लग रही, वो ट्रायल में जा रहे हैं।
हाँ।
इस खबर की कोई तुक है कि आप अपने शहरियों के ऊपर उनको बता रहे हैं कि तुम्हें वैक्सीन लग रही है और असल में वो ट्रायल हो रहा है उनके ऊपर।
हम्म।
अच्छा, और उसके बाद फिर यहां पर ये तो आप छोड़ दें, वॉशिंगटन पोस्ट ने गालिबन इसको, इसी खबर को वॉशिंगटन पोस्ट ने भी गालिबन दिया है, पता नहीं हमारी इसको ये देखें, India is launching what could be the world's largest vaccination campaign, but it's unclear if one of the vaccines works.
हम्म।
यानी अब मुझे ये बताएं, ये जो है ये वॉशिंगटन पोस्ट खबर दे रहा है, पूरी दुनिया में इस वक्त हंगामा है कि भाई आप एक वैक्सीन को बगैर क्लिनिकल ट्रायल्स के, बगैर उसकी कोई किसी रिपोर्ट के, किसी जर्नल ने कुछ नहीं, और जनाब यानी किसी मेडिकल जर्नल ने, किसी research, और नतीजा क्या निकला है कि वहां पे डॉक्टर्स जो लगाने वाले हैं वो कह रहे हैं कि हम वैक्सीन नहीं, जिनको सबसे पहले लगानी थी वो कह रहे हैं कि हम नहीं लगाएंगे, हम दूसरों को लगा देंगे।
जी। सही, ठीक।
अच्छा, अब ये खप पड़ी हुई है INDIA के अंदर।
हम्म।
अब मुझे बताएं कि इस इन हालात में ये कितनी खौफनाक बात है कि वहां पर उन्होंने अंडर ट्रायल जो वैक्सीन थी उनको लगाने।
तो गाइज़ ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो Pakistani media से इस तरीका का रिएक्शन आया कि डेफिनेटली आपको गुस्सा आया होगा। इन बेवकूफ़ों से आप कोई उम्मीद भी नहीं कर सकते। ये इतने जाहिल, इतने बेवकूफ़ हैं जो देश भारत से रेबीज़ की इंजेक्शन के लिए भीख मांगता है, टेटनस के इंजेक्शन के लिए भीख मांगता है, वो भारत को कोरोना वैक्सीन पर टॉन्ट मार रहा है। मतलब आप समझ सकते हो, इस खासकर इस जर्नलिस्ट को मैं क्या बोलूँ, इस जर्नलिस्ट को अगर ये सामने आ जाए तो आप इसे इसे पकड़ के इस, इससे बोलेंगे कि भाई तू कोरोना वायरस की वैक्सीन लगा, तू मर रहा है कि नहीं। मतलब हद हद कर दी इन बेवकूफ़ों ने, इस तरीके की बकवास कर रहा है। जैसे कि मतलब भारत इतना बड़ा देश है, इतनी सारी जनता के साथ इतना बड़ा रिस्क ले लेगा, मतलब कुछ भी ये व्हाट्सअप फॉरवर्ड वाली न्यूज़ पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहा है, बेवकूफ़ है, मतलब क्या बोलूँ मैं अब इसको, आपको पता है। इसी तरीके की ये फेक न्यूज़ फैलाने के लिए मशहूर है। ये भारत को लेकर काफ़ी शो करता है। आपने देखा होगा INDIA चाइना को लेकर इसने इस तरीके की अजीब सी बा-, बातें की थी कि भारत से जो यूपी की बॉर्डर है अब वो सीधे चाइना से लगने लगी है। मतलब कुछ समय पहले जो इसने ऐसे ही कुछ वीडियोस अपलोड किए थे जिसमें ये इस तरीके की बात करता है। चलिए कोई बात नहीं, अच्छी बात है, इन बेवकूफ़ों को क्या है। हालांकि आपको पता है इसको ले देकर पाकिस्तान को इंडिया की वैक्सीन मिलेगी। कैसे मिलेगी आपको बता रहा हूँ मैं, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ देख रहा है दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सीन ही वो गरीब मुल्कों में प्रोवाइड कराएगा। तो अभी तक दुनिया में सबसे सस्ती जो वैक्सीन है वो इंडियन वैक्सीन ही है, और इसका जो ट्रांसपोर्टेशन है, चार्जेस है वो भी कम है, और इसे रखने का चार्ज है वो भी कम है। आपको पता है बाकी वैक्सीन का चार्जेस बहुत ज़्यादा है। और पाकिस्तान अभी चाइना से जो वैक्सीन की उम्मीद कर रहा था वो पूरी तरह से फ्लॉप हो चुकी है। वो वैक्सीन मतलब वो फिफ्टी परसेंट असर कर रही है, उससे ज़्यादा तो घर की चाय तुलसी डाल के पी लोगे तो कोरोना ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उस वैक्सीन से तो कुछ भी असर नहीं हो रहा है। तो वो वैक्सीन पूरी तरह फ्लॉप हो चुकी है। और आपको बता दूं भारत की वैक्सीन के लिए एक अच्छी बात यह है कि भारत की वैक्सीन के ऑर्डर्स कई देशों से आ चुके हैं, जैसे कि Brazil, South Africa, Myanmar, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal और भी बहुत सारे लिस्ट में देश हैं जिनको भारत वैक्सीन प्रोवाइड करेगा। हालांकि अब इसका प्रोडक्शन बहुत तेज़ी से बड़े अमाउंट में होगा। पहले भारत अपनी पूर्ति करेगा क्योंकि भारत ने टारगेट बनाया जितने भी हेल्थ वर्कर हैं और बुज़ुर्ग लोग हैं उन्हें ये वैक्सीन दी जाएगी, फिर बाद में छोटे बच्चों का और या यंग लोगों का नंबर आएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं, भगवान से प्रार्थना करते हैं ये वैक्सीन सफल हो, दुनिया में सभी को पहुँचे, पाकिस्तान में भी पहुँचे। मानवता का काम है ये, कि इसमें कोई जलनखोरी वाली बात नहीं है। हालांकि इस जल कुकड़े को जलने दो, ये बेवकूफ़ बाद में शायद यही भारत की वैक्सीन लगाए। चलिए दोस्तों वीडियो ख़त्म करते हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।